नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। इस सेशन में हम अंग्रेजी को और अधिक नज़दीक से जानने की कोशिश करेंगे। अंग्रेजी और कैसे आसान हो सकती है, ये मैं सिखाने का प्रयास आपको करूंगा। इस चैनल पर हम सब मिलकर English सीखते हैं। अंग्रेजी को अधिक आसान बनाना ही इस चैनल का उद्देश्य है। तो यहाँ मैंने बहुत सारे प्रयोग किए हैं, जब से चैनल को स्टार्ट किया है तब से लेकर आज तक काफ़ी सारे वीडियोस मैंने अपलोड किए। हर वीडियो में एक नए तरीके से English को सिखाने का मेरा प्रयास रहा और ख़ुद भी सीखने का प्रयास रहा। तो यहाँ पर एक और नया प्रयोग है। कुछ सेंटेंसेस यहाँ दिए गए हैं, उन सेंटेंसेस को अलग-अलग न्यूज़पेपर से, अलग-अलग न्यूज़ आर्टिकल से लिया गया है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप खुद से अंग्रेजी सीखना चाहते हैं, खुद से अगर अखबार पढ़ना सीखना चाहते हैं, क्योंकि अखबार पढ़ना अगर आपको आ गया तो यकीन मानिए आप तैयारी चाहे SSC की करते हो या BANK की करते हो या UPSC की करते हो या आप कैट की तैयारी करते हो, क्लैट की करते हो या डिफेंस सर्विसेज की करते हो, कोई भी एग्जाम की तैयारी कर लें, न्यूज़पेपर पढ़ना अगर आ गया तो आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई तो हर काम आसान है। फिर अंग्रेजी का कम से कम मैं बात करूं तो यहाँ पे कुछ सेंटेंसेज हैं, बहुत ही आराम से कुछ चीज़ों को यहाँ पे सीखने का हमारा प्रयास रहेगा। बहुत सारे बच्चे जो Monday to Friday The Hindu Editorial Analysis देखते हैं, वहाँ पर कई बार हो सकता है कि टाइम की बाध्यता हो और उस कारण से, या फिर कुछ बच्चे नए जुड़ते हैं, मैं कुछ चीज़ों को रिपीट नहीं कर पाता हूँ, उस कारण से उनको लगता है कि समझ में नहीं आ रही, English बड़ी मुश्किल है, लेकिन ऐसा नहीं है, अंग्रेजी बहुत आसान है। कैसे, चलिए जानते हैं। सेशन को एंड तक देखिएगा और ज़रूर से दोस्तों के साथ शेयर करना। चलिए देखिए, यहाँ पर दे रखा है मूविंग ट्रक्स एंड व्हीकल्स। एक बात समझने का प्रयास करें, एंड वास्तव में अपने दोनों और चीज़ों को सेम ही लेता है, ये कभी भी गलत नहीं होगा, ये फैक्ट है। एंड अपने दोनों ओर एक समान चीजें लेगा, एंड बैलेंस करता है। आप देखेंगे तो ट्रक्स यहां पे नाउन है और व्हीकल्स भी यहां पे क्या है, नाउन है। ठीक है, दोनों तरफ नाउन है। और नाउन क्यों है, अब ये प्रश्न भी उठना चाहिए, नाउन क्यों है, तो बता देता हूं मैं आपको कि ऐसा कोई भी शब्द हो जिसका प्लूरल आपने बनाया हो और जिसे काउंट किया जा सकता हो, वो नाउन होता है। प्लूरल बने लेकिन साथ में एक कंडीशन और है, काउंट भी हो सके, क्योंकि कई बार प्लूरल बनता है, वर्ब का भी बनता है, प्रोनाउन का भी बनता है, लेकिन यहां प्लूरल के साथ साथ काउंट भी कर सकते हो आप ट्रक्स और व्हीकल्स को, तो इसलिए नाउन है। ट्रक्स तो समझ ही गए, व्हीकल्स का मतलब गाड़ियां हैं। मूविंग है, इसका मतलब ये एडजेक्टिव का काम करेगा। कौन से ट्रक्स और व्हीकल्स हैं, मूव होते हुए, है ना, मतलब मूव का मतलब चलते हुए, तो चलते हुए ट्रक्स और गाड़ियां देखी गई हैं। इसका मतलब जब भी आप कोई ऐसा एडजेक्टिव लगाते हो जिसका मतलब है ऐसा होता हुआ, जैसे कि मैं कहूं कि गाना गाता हुआ व्यक्ति, ठीक है, ऐसे ही मैं कहूं कि, अ, जाता हुआ टीचर, है ना, पढ़ाता हुआ शिक्षक, कुछ भी कह दीजिए इस प्रकार से। तो ये जो कंटिन्यूअस एक्शन डिनोट करने की चीजें होती हैं उसे आप एक नाम देते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। क्या कहते हैं? प्रेजेंट पार्टिसिपल। तो ये जो आपका मूविंग है इसे आप प्रेजेंट पार्टिसिपल एक नाम दे सकते हैं। पार्टिसिपल एक्चुअल में दो प्रकार के होते हैं, एक प्रेजेंट होता है और एक पास्ट होता है। होने को एक परफेक्ट भी बताते हैं बुक्स में, लेकिन परफेक्ट वास्तव में इन दोनों को आप मिक्स कर देंगे, दोनों को जोड़ देंगे तो जो प्रकार प्राप्त होगा वही परफेक्ट कहलाता है। पास्ट पार्टिसिपल जो होगा उसे थर्ड फॉर्म के रूप में लिखते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है उसे V zero plus I N G के रूप में लिखते हैं। इसे एक और नाम दिया जाता है, वो नाम होता है वर्बल एडजेक्टिव। क्या नाम दिया जाता है? वर्बल एडजेक्टिव, याद रखिएगा, ठीक है। तो देखो हमारी बात क्या है, ये सब्जेक्ट है भाई, ये सब्जेक्ट है ट्रक्स और व्हीकल्स। ट्रक्स और व्हीकल्स यहाँ पे कौन से हैं जो मूव हो रहे हैं, जो चल रहे हैं विद डिप्लोमेटिक प्लेट्स। अब डिप्लोमेटिक प्लेट्स एक प्रकार से डिप्लोमेट्स को कुछ प्लेट्स दी गई होती हैं। ये गाड़ियों की नंबर प्लेट है, इसको बहुत आसान शब्दों में पढ़ें तो गाड़ी की नंबर प्लेट, रजिस्ट्रेशन प्लेट होती है, नंबर रजिस्ट्रेशन प्लेट, वही कह दीजिए। तो वो ट्रक्स और व्हीकल जिन पर डिप्लोमेटिक प्लेट्स लगी हुई हैं, ठीक है, वो मूव हो रहे हैं। और ये मूव होते हुए ट्रक्स और व्हीकल्स जो हैं वो इन्होंने क्या किया, पुल आउट किया। पुल आउट का मतलब क्या है? पुल आउट से मतलब होता है विड्रॉ करना। पुल आउट का मतलब क्या होता है? विड्रॉ करना। पुल आउट से मतलब एक और कह सकते हो रिट्रीट, पीछे हटना, ठीक है। तो ये यहां से वापस जा रहे हैं, वापस गए, कहां से निकले हैं बाहर। तो देखिए एक चीज और समझने की है कि आउट के साथ में ऑफ लगता है, आउट के साथ में फ्रॉम नहीं लगता है। मैंने इसलिए इस चीज को एम्फेसाइज किया क्योंकि काफी बार एग्जाम में जब कॉमन एरर का प्रश्न बनाते हैं एग्जामिनर, तो आउट के साथ फ्रॉम लगा देते हैं और हम लोग जब पढ़ते हैं इस चीज को तो फ्लो में हम भूल जाते हैं कि आउट के साथ में ऑफ लगे। याद रखिएगा आउट के साथ में फ्रॉम नहीं लगेगा, ऑफ लगेगा। तो जो मूविंग ट्रक्स और व्हीकल्स हैं जिन पर डिप्लोमेटिक प्लेट्स लगी हैं वो वापस निकले हैं कहां से? यूएस कॉन्सुलेट से। कॉन्सुलेट का एक प्रकार से एम्बेसी कह सकते हो, दूतावास कह सकते हो। कहां से? यूएस के दूतावास से। और ये कहां पर है? ये साउथ चाइना में है, साउथ वेस्ट चाइना में है, दक्षिणी पश्चिमी चाइना की बात है। कब की बात कर रहा है? संडे का एक दृश्य है, संडे को ऐसा हो रहा है, है ना। एक बात याद रखना है कि जब भी आप किसी पर्टिकुलर डे की बात करते हैं, चाहे वो फ्यूचर में बात करें कि उस दिन को ऐसा होगा या फिर आप पास्ट की बात करें कि ऐसा हुआ, बस बात क्या है, पर्टिकुलर डे की बात है, उस दिन का प्रभाव आज तक नहीं पड़ना चाहिए, तो फिर ऑन लगता है। तो यहाँ पे ऑन संडे है, ठीक है। तो यहाँ तक की बात अगर करें तब समझ में आ गया होगा कि मूविंग ट्रक्स और व्हीकल्स हैं जिस पर डिप्लोमेटिक प्लेट लगी हैं, वो वापस निकल गए हैं यूएस कॉन्सुलेट से। कॉन्सुलेट कहाँ है? साउथ वेस्ट चाइना में है। कब की बात है? संडे की बात है। एज इट्स इंपेंडिंग क्लोजर, कारण क्या है, क्यों ये वापस जा रहे हैं, क्यों ये विड्रॉ हो रहे हैं गाड़ियां, ट्रक, सब कुछ? कारण है इसका क्लोजर नजदीक आ गया है। क्लोजर है सब नाउन और ये है एडजेक्टिव।
अब ये कई बार बच्चों को समझ में नहीं आता है कि क्यों है ये। देखो, इट्स पजेसिव एडजेक्टिव है। इट्स को कई बार आप ऐसा लिखा हुआ भी पाएंगे, लेकिन इसको जब आप विस्तार देंगे, जब इसको आप एक्सपेंड करेंगे तो ये इट इज होता है। इसमें अपोस्ट्रोफी ऊपर कोमा नहीं आता है, ये पजेसिव एडजेक्टिव है। पजेसिव एडजेक्टिव की एक खास बात होती है कि पूरी अंग्रेजी में कहीं पर भी ये अकेले नहीं आते हैं, इनके साथ कोई ना कोई वर्ड दिया रहता है और वो वर्ड कहलाता है नाउन। तो यहाँ पे देखिएगा, ये यहाँ पे एक नाउन है। आप कहोगे सर इसके पास ये नाउन क्यों नहीं है? क्योंकि ये नाउन से पहले एडजेक्टिव दे रखा है, दो शब्द दे रखे हैं साथ में, ये तो प्रेपोजिशन हो गया आगे, है ना। तो यहाँ तक की अगर बात करें तो दो शब्द हैं, तो ये अगर नाउन है तो फिर ये नाउन, ये कंपाउंड नाउन तो है नहीं, इसलिए मैंने इसको नाउन कहा और नाउन से पहले मॉडिफाई करने के लिए एडजेक्टिव। तो याद रखना कि अगर एडजेक्टिव आ रहा है तो पजेसिव एडजेक्टिव की स्थिति ऐसी भी हो सकती है कि पजेसिव एडजेक्टिव एडजेक्टिव और फिर नाउन है, ऐसा भी हो सकता है, नाउन जरूर होगा। लेकिन इंपेंडिंग का मतलब होता है इमिनेंट, जो कि नजदीक हो, जो जल्द ही घटित होने वाला हो, that is that which is about to happen, कोई चीज जो घटित होने ही वाली है वो है इंपेंडिंग, ठीक है। अब कारण क्या है, क्यों ये दृश्य देखने को मिला? क्योंकि ये दूतावास जो है, जो एम्बेसी है, जो कॉन्सुलेट है अमेरिका का चाइना के अंदर, वो जल्द ही बंद होने वाला है। बंद क्यों होने वाला है? तो मुद्दा क्या है, मुद्दे के लिए ओवर लग गया। तो ओवर प्रेपोजिशन एक काम करता है, जब भी कोई मैटर की बात करते हो कि इस मैटर के चलते ऐसा हुआ तो उसके लिए क्या प्रेपोजिशन यूज करोगे आप, ओवर लगाओगे। तो कारण क्या है? कारण है rising bilateral tensions. Tensions noun है, अपने आप से पूछ लो क्यों है, क्योंकि प्लूरल बन रहा है, है ना। दूसरी बात बाइलेटरल है, वो एडजेक्टिव है। क्यों है? क्योंकि एल दे रखा है और वैसे भी नाउन को मॉडिफाई करने के लिए क्या चाहिए, नाउन की विशेषता बताने के लिए क्या चाहिए, एडजेक्टिव चाहिए, तो बाइलेटरल एडजेक्टिव है। बाइलेटरल होता क्या है, बहुत बार ये वर्ड आपको न्यूज़पेपर में देखने को मिलेगा, बाइलेटरल, ट्राइलेटरल, है ना, या फिर मल्टीलेटरल, ऐसे शब्द मिलते हैं। लेटरल जो शब्द होता है वो साइड होता है, पक्ष होता है। अगर बाई लगाया है तो बी आई का मतलब दो होता है, तो बाइलेटरल क्या हो गया, द्विपक्षीय। ट्राई लगा होता तो ट्राई का मतलब तीन, तो क्या होता, त्रिपक्षीय। मल्टीलेटरल तो मल्टी का मतलब क्या होता है, तीन से भी अधिक, तो बहुपक्षीय, ऐसे आप यूज करेंगे। और राइजिंग क्या है, राइजिंग यहां पे प्रेजेंट पार्टिसिपल है, क्योंकि मैंने कहा कि जब भी आप कोई आईएनजी फॉर्म देखते हो, ठीक है ना, वर्ब के साथ आईएनजी फॉर्म देखते हो और उस आईएनजी फॉर्म के बाद में कोई मतलब नाउन वगैरह दे रखा हो, इसका मतलब विशेषता बताने के लिए आ रहा है, वो वर्ब के रूप में तो नहीं आ रहा है, वर्ब तो है लेकिन एडजेक्टिव के रूप में आ रहा है, तो वर्बल एडजेक्टिव बन जाता है। वर्ब के गुण भी है, एडजेक्टिव के गुण भी है, पार्टिसिपल है, तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। तो कारण क्या है, क्यों इसका अंत नजदीक है, क्यों मतलब ये बंद होने वाला दूतावास, कारण है इन दोनों देशों के बीच बढ़ते हुए यहां टेंशन है। बायलैटरल द्विपक्षीय, तो दो पक्ष कौन कौन से हैं, एक यूएस है और एक चाइना है, इन दोनों में परेशानियां बढ़ रही है, टेंशन बढ़ रही है, मतभेद बढ़ रहे हैं, इसके चलते तो कह रहा है drew a steady stream. Drew जो है वो ड्रॉ की सेकंड फॉर्म है, draw, drew and drawn, D R A W, D R E W दे ही रखा है, D R A W N. Draw मतलब खींचना होता है, तो ड्रू क्या हुआ, खींचा, ठीक है। अ स्टेडी स्ट्रीम, स्ट्रीम यहां पे नाउन है, और ये यहाँ पे एडजेक्टिव है। अब ये कैसे पता लगा? इसका पता लगा ए को देखकर। आर्टिकल है ए, आर्टिकल के बाद में कितने शब्द हैं that you have to count. हम देखेंगे दो शब्द हैं, आप कहोगे शब्द तो आगे भी है, लेकिन आगे देखो प्रेपोजिशन आ गया। तीन शब्द मैक्सिमम आ सकते हैं, एक एडवर्ब होता है, एक एडजेक्टिव होता है, एक नाउन होता है। इन तीन के अलावा कोई भी शब्द आएगा तो आप उस सीरीज को आगे गिनोगे नहीं, काउंट नहीं करोगे। तो यहाँ दो शब्द हैं, तो पहला शब्द कहलाएगा एडजेक्टिव, दूसरा शब्द क्या कहलाएगा? नाउन। तो ये स्टेडी स्ट्रीम का मतलब क्या है? स्ट्रीम का मतलब धारा होती है, यहाँ पे कतार कह सकते हो। स्टेडी का मतलब एक नियमित, एक लगातार कह सकते हो, ठीक है। और किसका, तो का के या की रिलेशन बताने के लिए ऑफ का प्रयोग है। ऑनलुकर्स का मतलब होता है दर्शक, स्पेक्टेटर्स कह सकते हो, स्पेक्टेटर्स दर्शक। तो दर्शकों की कतार को खींचा इस दृश्य ने for the second straight day, दूसरे दिन। केवल सेकंड डे होता तो दूसरे दिन होता, सेकंड स्ट्रेट डे, स्ट्रेट का मतलब लगातार दूसरे दिन, पहले दिन भी ऐसा ही हुआ, दूसरे दिन भी ऐसा ही हुआ। मैं यह समझाना आपको ये चाहता हूं कि एक छोटा सा एक कह सकते हो, ये एक ही सेंटेंस था क्योंकि फुल स्टॉप तक का मैंने पार्ट लिया, लेकिन एक छोटे सेंटेंस में बहुत सारे Grammar हमने देखी, काफ़ी सारे वर्ड्स हमें सीखने को मिलते हैं। अब आप जब ये खुद से प्रयास करते हो तो एक प्रयास और करना, इतना पढ़ने के बाद में आप इसका ओवरव्यू तैयार करना कि आपने पढ़ा तो क्या समझा है और आपको क्या समझ में आया है। तो यहाँ हमें समझ में ये आया है कि ये संडे की घटना है। संडे को दूसरा दिन था, सैटरडे को भी ऐसा ही हुआ क्योंकि दूसरा दिन लगातार दूसरे दिन की बात इसने लास्ट में की थी। इसमें कहा है कि यूएस का दूतावास वहां से खाली हो रहा है। खाली करवाते हैं तो हम लोग कैसे करते हैं, जैसे हमारा घर कोई जैसे किराए पे घर ले रखा है और घर खाली करना है, मकान मालिक ने कहा कि भाई यहाँ से चले जाओ, हमें खाली करवाना है घर, दूसरे घर में शिफ्ट हो जाओ, तो हम क्या करते हैं, गाड़ियों से हम सामान को लोड करवाते हैं ताकि हमारे दूसरे नए घर के अंदर शिफ्ट कर सकें। वैसा ही यहाँ पे है कि यूएस का दूतावास खाली हो गया तो अपना सामान लेकर जाएंगे। तो ये दृश्य ऐसा था कि यूएस के जो दूतावास के जो लोग हैं वो ट्रक और व्हीकल्स को वापस वहां से विड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। और इन चीज़ों को देखने के लिए वहां पे दर्शक हैं, सड़क पर लोग देख रहे हैं कि ये हो क्या रहा है। यूएस वाले हमारे देश से वापस जा रहे हैं, चाइना के लोग देख रहे हैं, साउथ वेस्ट चाइना की बात है। इतनी बातें हमारे को समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं, देखो अब इसी को थोड़ा सा आगे, ये इसी का पार्ट था दूसरा सेंटेंस भी। Uniformed and plain clothes officer, uniformed का मतलब यूनिफॉर्म पहने हुए, प्लेन क्लोथ्स, देखो क्लोथ्स एक तो होता है C L O T H और एक होता है C L O T H E. ये जो होता है ये अनस्टिच्ड होता है, जो सिला हुआ नहीं है, और ये होता है वो सिला हुआ कपड़ा होता है, ई लगा हुआ है। तो चूंकि कपड़े जब पहने हुए हैं तो डेफिनेटली ई तो लगेगा उसमें, क्योंकि सिले हुए कपड़ों को ही C L O T H E से रिप्रेजेंट आप करते हो। तो uniformed and plain clothes officer, वो ऑफिसर्स जिन्होंने या तो यूनिफॉर्म पहनी हुई थी या फिर प्लेन कपड़े पहने हुए थे। प्लेन कपड़ों मतलब यूनिफॉर्म में नहीं थे, बाकी सादा कपड़ा जो भी है वो उन्होंने पहना हुआ था। केप्ट वॉच, केप्ट यहां पे देखो ये तो सब्जेक्ट हो गया आपका पूरा, कि ऑफिसर सब्जेक्ट हो गया। इसकी विशेषता बताइए यहाँ तक तो खाली सब्जेक्ट तो यही था, बाकी थोड़ा सा इसने रोचक बना दिया कि या तो यूनिफॉर्म में थे अधिकारी या प्लेन क्लॉथ में थे। उन्होंने क्या किया, केप्ट कीप की सेकेंड फॉर्म होती है, कीप केप्ट केप्ट। इन्होंने वॉच, वॉच का मतलब वैसे तो हमने होता है देखना, लेकिन चूंकि ये तो नाउन है, क्योंकि केप्ट वर्ब तो लग ही चुका, तो आगे वर्ब तो है नहीं। अगर ये भी वर्ब होती तो साहब वॉचिंग होती, क्योंकि कीप में एक सामर्थ्य है, कीप में एक पावर है कि कीप अपने बाद वाली वर्ब को आईएनजी में तब्दील कर देता है। तो यहाँ पे केप्ट वॉच का मतलब है उसने निगाह बनाए रखी, तो ऑफिसर्स ने नजर, नजरें बना रखी थी। अब एक बात और समझो, जब ऐसी कोई बातचीत हो, जब ऐसा होता है कि भीड़ इकट्ठा हो जाती है, मान लीजिए कोई एक्सीडेंट रोड पर हो गया, भीड़ इकट्ठा हो गई, तो पुलिस वाले भी आ ही जाते हैं और पुलिस वाले भीड़ को हटाते हैं, ठीक है, ताकि अफरा तफरी का माहौल ना बने। ऐसा ही यहाँ पे था, चूँकि ये लोग जो इकट्ठा हो गए थे उस दृश्य को देखने के लिए कि, अ, गाड़ियाँ लोड हो रही हैं और वो यूएस कॉन्सुलेट को बंद करने के लिए वापस से मतलब निकल रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं, तो इन्होंने भी क्या किया, ये ऑफिसर्स तैनात कर दिए और इन ऑफिसर्स नज़रें बनाई रखी। किधर इन्होंने बैरियर लगा दिए थे, तो बैरियर्स के दोनों साइड, बैरियर समझते हो भाई, इन्होंने बैरियर लगा दिए ऐसे, ठीक है, ये बैरियर लगा दिया, तो इस साइड भी नज़रें बना रखी है, इस साइड नज़रें बना रखी है, तो बोथ साइड्स हो गया, बोथ का मतलब दोनों हो गया, और दोनों हो गया इसी कारण से तो साइड्स हैं, वरना एक ही साइड होता तो एस आई डी ई होता, एस क्यों होता यहाँ पे। आफ्टर स्कैटर्ड इंसिडेंट्स, स्कैटर का मतलब ऐसे बिखरना होता है, अब इंसिडेंट्स का मतलब घटनाएं होती हैं, तो कौन सी घटनाएं, जो बिखरी हुई घटनाएं हैं, बिखरी हुई घटनाओं का मतलब काफ़ी सारी घटनाएं घट रही हैं, एक साथ में बहुत सारी घटनाएं घटें तो उसको स्कैटर्ड इंसिडेंट्स कह सकते हो। इंसिडेंट्स तो हो गया नाउन, क्यों हो गया खुद पूछ सकते हैं अपने आप से कि ये प्लूरल बनता है, इससे पहले संख्या लगा सकते हो, और नाउन को मॉडिफाई करने का काम कौन करता है, एडजेक्टिव। और जब देखो ईडी लगकर एडजेक्टिव आता है या थर्ड फॉर्म में एडजेक्टिव आता है तो उसे क्या नाम देते हैं आप, उसे कहते हैं पास्ट पार्टिसिपल। समझ में आ रही बात? नाउन के पहले एडजेक्टिव आता है, ये बात तो श्योर है। अब नाउन के पहले जो एडजेक्टिव आता है वो अगर थर्ड फॉर्म में आए तो क्या कहलाएगा, पास्ट पार्टिसिपल, और आईएनजी फॉर्म में आए तो क्या कहलाएगा, प्रेजेंट पार्टिसिपल। ये बात ध्यान रखिएगा। तो यहां पे जो ऑफिसर्स खड़े थे ना, इन्होंने बैरियर्स के दोनों साइड, बैरियर क्या होता है, बैरियर समझते हो, बैरियर का मतलब रुकावट होती है वैसे तो, मतलब जैसे एक डिवाइडर होता है रोड पर, वो एक प्रकार से बैरियर है कि गाड़ियां इधर से इधर, इधर से इधर नहीं जा सकती, ठीक है ना। तो ऐसे ही बैरियर लगा दिए गए थे, मैंने बताया ना ऐसे बैरियर लगे रहते हैं। तो इन बैरियर्स के दोनों साइड नजरें बनाई रखी। आफ्टर स्कैटर्ड इंसिडेंट्स, किसके बाद ये बैरियर्स लगाए, किसके बाद नजरें बनाई रखी, क्यों इनको खड़ा होना पड़ा ऑफिसर्स को, कारण था बहुत ज़्यादा घटनाएं घटी। और घटनाएं क्यों घटी, तो फॉलोइंग द, ये है चेंगडू अनाउंसमेंट ऑन फ्राइडे। ये चेंगडू जो है जगह का नाम है, जो साउथ वेस्ट चाइना के अंदर यूएस का कॉन्सुलेट खाली हो रहा है ना, उसकी बात कर रहा है।
क्योंकि एक्चुअल में क्या हुआ था कि यूएस ने चाइना का जो दूतावास था अमेरिका में उसको खाली करवाने के निर्देश दिए, तो चाइना ने बदले की भावना से चाइना में जो यूएस का दूतावास था उसको खाली कराने के निर्देश दिए। तो चेंगडू वो जगह का नाम है। तो इसके संबंध में जो अनाउंसमेंट हुआ, घोषणा हुई कि यूएस अपना कॉन्सुलेट खाली करे वहां से, तो उसके बाद में ये फॉलोइंग जहां लगता है ना, इसका मतलब इसके अनुसरण करते हुए इसके बाद में, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि कोई घटना घटी और उसके अंदर एक और घटना घटी, तो following that incident one another incident है ना अकर्ड, इस प्रकार से कहा जाएगा। तो ये कह रहा है कि स्कैटर्ड इंसिडेंट्स जो हुए इसके बाद, और ये घटनाएं क्यों घटी? ये घटनाएं इसलिए घटी कि फ्राइडे को ये चेंगडू अनाउंसमेंट हुआ, और फ्राइडे को अनाउंसमेंट हुआ, संडे की बात हमने पहले की थी, वो दूसरा दिन था, तो शनिवार को प्रक्रिया शुरू हो गई। फ्राइडे को हुआ अनाउंसमेंट, शनिवार को प्रक्रिया शुरू, और वो सेकंड डे था, इसीलिए सेकंड स्ट्रेट डे वहां पे कहा गया था। फिर से देखो फ्राइडे से पहले ऑन क्यों है, क्योंकि फ्राइडे की ही बात कर रहे हैं। अनाउंसमेंट घोषणा है, नाउन है। इंक्लूडिंग ए मैन, अब ये कौन कौन सी घटनाएं घटी उसकी बात कर रहा है। इसमें कह रहा है कि एक तो आदमी उसमें शामिल था, who set off fire crackers. Set off का मतलब यहां पे जलाना है, फायर क्रैकर में पटाखे, तो पटाखे जलाए इसने, खुशियां मनाई एक व्यक्ति, तो मतलब घटनाएं अलग अलग, कोई खुश है, कोई नाराज है, कोई आश्चर्य में है, भीड़ है, पब्लिक है, पब्लिक कुछ भी करे, तो इंक्लूडिंग इसमें शामिल है अ मैन, एक आदमी। अब देखो मैन यहाँ पे नाउन है, इसी कारण से देखो ए है, और हु जो है वो रिलेटिव प्रोनाउन है, वो अपने से पहले वाले से संबंध बताएगा, तो यहाँ संबंध किससे हुआ, मैन से हुआ। तो वो आदमी जिसने पटाखे, फायर क्रैकर्स क्या होता है, पटाखे होते हैं, पटाखे जलाए, और हैकलर्स, हैकलर्स होते हैं तंग करने वाले। कई ऐसे लोग होते हैं जो आपसे बहुत सारे सवाल पूछते हैं, वो तंग करते हैं, परेशान करते हैं सवालों को पूछकर, उसको हैकलर्स बोलते हैं, ठीक है। या फिर कहें कि वो आपत्ति जताते हैं आपकी हर बात पर, वो हैकलर्स होते हैं। तो एक आदमी तो ये शामिल था, और उसमें शामिल थे हैकलर्स भी, हैकलर्स शामिल थे। हु कर्स्ड, जिन्होंने, अब ये हु इनके लिए आ रहा है, ये हु तो इस आदमी के लिए, ये हु इसके लिए, इसका मतलब ये रिलेटिव प्रोनाउन है, ये संबंध पहले वाले से बताएगा। रिलेटिव प्रोनाउन का मतलब ही हिंदी में क्या होता है, संबंधवाचक सर्वनाम। संबंधवाचक का काम क्या होगा, संबंध बताना, कनेक्शन बताना, रिलेशन बताना, तो रिलेशन बता रहा है। और वो हैकलर्स जिन्होंने कर्स किया, कर्स का मतलब क्या होता है, अभिशाप देना, है ना, अभिशाप देना, कर्ज का मतलब ये है। अब अभिशाप ऐसा तो है नहीं कि अभिशाप देगा कि भगवान के दौर में जब ईश्वर और जो देवी देवता हुआ करते थे उस समय तो ये चलता था कि अभिशाप दिया जा रहा है, अब ऐसा है नहीं वरदान अभिशाप वाला। तो यूँ कह सकते हो कि इन्होंने निंदा की at foreign media shooting video, कि जो विदेशी मीडिया है, फॉरेन मीडिया है, वो वीडियो शूट कर रही थी एंड फोटोज, फोटोज शूट कर रही थी ऑफ द सीन, इस दृश्य का, तो उनका इन्होंने क्या किया, हैकलर्स ने क्या किया, इनको क्रिटिसाइज किया, इनकी आलोचना की। तो इन सब घटनाओं के लिए, इन सब घटनाओं को कंट्रोल करने के लिए वहाँ पे प्लेन क्लोथ्स में या यूनिफॉर्म के अंदर ऑफिसर्स तैनात थे, उन्होंने अपनी नज़रें बना रखी थी। तो यहाँ पे देखो सीखने को बहुत कुछ था। सेट ऑफ, यहाँ इसका मतलब जलाना है, फायर क्रैकर्स पटाखे हैं, हैकलर्स प्रश्न पूछकर तंग करने वाले लोग हैं, कर्स का भी शाप देना है या क्रिटिसाइज करना है। फॉलोइंग का मतलब के अनुसरण में है, स्कैटर्ड का मतलब बिखरा हुआ होता है, बोथ का मतलब दोनों होता है, C L O T H E लगेगा तो सिले हुए कपड़े होते हैं, C L O T H है तो बगैर सिले हुए कपड़े होते हैं, ठीक है ना। ये सब चीजें हमने सीखी। आगे देखो तीसरा सेंटेंस, छोटा सा सेंटेंस है, देखिएगा, इन एन अनयूजुअल इंसिडेंट, ये बिल्कुल अलग सेंटेंस है, अलग किसी आर्टिकल का हिस्सा है। In an unusual incident, incident noun है। अब जब आप भी प्रैक्टिस करोगे तो आपको भी ऐसे नजर आने लग जाएंगी चीजें। देखो कैसे पता लगा, एन आर्टिकल है, आर्टिकल वाले देखो कोमा तक की बात करेंगे, ये तो आगे पार्ट शुरू हो गया नया। कितने शब्द हैं, दो। मैंने कहा था पहला शब्द क्या होगा, एडजेक्टिव, दूसरा क्या होगा, नाउन, इन क्या है, प्रेपोजिशन। अनयूजुअल क्या होता है, असामान्य। तो एक असामान्य घटना में, इंसिडेंट घटना, एक्सीडेंट दुर्घटना, ठीक है। तो एक असामान्य सी घटना घटी, क्या, अ कोबरा। अब ये नाउन है, कैसे, क्योंकि देखो आर्टिकल है, एक ही शब्द है। आप कहोगे सर दो शब्द दे रखे हैं, तो भाई आर्टिकल जब होता है ना, तीन की सीरीज ये बनती है, एडवर्ब, फिर एडजेक्टिव, फिर नाउन, ये सीरीज बननी चाहिए। अब यहां नाउन है कि कोबरा का बहुवचन बनता है, कोबराज कर सकते हो ना आप, तो इसलिए ये नाउन ही है, तो फिर हम आगे गिनेंगे नहीं। रिपोर्टेडली होता है तथाकथित रूप से, इसी को आप एक और तरीके से बता सकते हो एलेज्डली, ठीक है। इसी को आप एक और तरीके से बता सकते हो परपर्टेडली, परपर्टेडली ऐसा भी बता सकते हो, तथाकथित रूप से कि ऐसा कहा गया है। तो एक असामान्य सी घटना में कोबरा, तथाकथित रूप से कोबरा ने क्या किया, स्वेलोड अप। स्वेलो अप को मतलब क्या होता है, निगलना। किसने निगल लिया, किसको, अ किटन। किटन होता है बिल्ली का बच्चा, ठीक है। किटन नाउन है क्योंकि देखो आर्टिकल है और ये नाउन है, ये तो प्रीपोजिशन आ गया, जबकि हमें तो ये तीन लगातार चाहिए, तो ये यहां तक की काउंट करोगे। तो एक बिल्ली के बच्चे को कहां की घटना है, टिनीकुड़ा नाम का गांव है वहां पर। अब छोटा जगह जो होती है ना, गांव आ गया, मोहल्ला आ गया, ठीक है, कॉलोनी आ गया, तो उसके लिए प्रेपोजिशन क्या लगाते हैं, एट लगाते हैं। बड़ा स्थान हो वहां पे क्या लगाते थे, इन लगाते हैं, ठीक है। और ये गांव जो है वो किसके तहत आता है, ब्रह्मगिरी ब्लॉक में। ब्रह्मगिरी नाम है क्योंकि देखो बी कैपिटल है। और ये कहाँ का है, ओडिशा के पुरी जिले में, ओडिशा राज्य है उसका पुरी जिला है और वहाँ पे ये गांव आता है इस ब्लॉक के अंदर। वहाँ पे एक बिल्ली के बच्चे को कोबरा ने, तथाकथित रूप का मतलब ये है कि लोगों ने बताया है, सुनी सुनाई बात है, कुछ एग्जैक्ट नहीं पता है, तथाकथित रूप से इस कोबरा ने क्या किया, स्वेलो अप कर लिया। स्वेलो अप का मतलब निगल लेना, समझ में आ गई बात। अब इसका जो उल्टा होता है ना स्वेलो का, वो होता है स्प्यू। स्प्यू का मतलब होता है उगलना। जो भी आपने लिया है अंदर उसको बाहर निकाल दो तो उसको क्या बोलते हैं, स्प्यू। जो अंदर निगल लिया उसको क्या बोलते हैं, स्वेलो। तो यहां मैंने तीन सेंटेंसेस ही बताए हैं और हमारा डिस्कशन थोड़ा सा लंबा चला गया, क्योंकि हम चाहें तो हर एक सेंटेंस से, हर एक शब्द से बहुत कुछ सीख सकते हैं। यही एक सही तरीका है। अगर आपने ये प्रयास पाँच छः महीने तक कंटिन्यू किया तो यकीन मानिए आपकी अंग्रेजी बहुत ही शानदार होगी, आपको हर चीज़ समझ में आएगी, एग्ज़ाम में स्कोर भी आपका जैसा आप चाहते हैं वैसा आएगा। तो उम्मीद करता हूँ बड़े अच्छे से समझ में आपको आया होगा। जो भी आपकी प्रतिक्रियाएं हैं कमेंट बॉक्स में जाकर बताएं, ताकि मैं जान सकूं कि और बेहतर कैसे किया जाए और आसान आपके लिए कैसे English को किया जाए। आपका सहयोग अपेक्षित है, आप दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें और जो बच्चे भी देख रहे हैं इसे, वो इसको ज़रूर से लाइक करके जाएं। Thank you very much for watching till the end. मिलते हैं जल्द ही एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thanks a lot.